जय हिंद फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel shorthand knowledge पर। तो दोस्तों, एक Stenographer से रिलेटेड अपडेट सामने निकल कर आई है। तो दोस्तों, ये अपडेट आपकी आई है Hindustan Aeronautics Limited aircraft division Nashik में। तो दोस्तों, ये आपके जो HAL Hindustan Aeronautics Limited, इन्होंने अप्रेंटिसशिप के लिए कई पदों पर भर्ती निकाली। तो दोस्तों 22 जुलाई को इसको विज्ञापन जारी हुआ था और दोस्तों इसमें पंद्रह प्रकार की पोस्टें हैं अप्रेंटिसशिप के लिए, जिसमें आप चौदह नंबर की पोस्ट देख सकते हैं। Stenographer इंग्लिश वालों के लिए छः पोस्ट रखी गई है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आईटीआई पास होनी चाहिए आप Stenographer इंग्लिश से, इंग्लिश में आप दोस्तों आईटीआई पास होने चाहिए। तो दोस्तों ये बहुत से स्टूडेंट्स का क्वेश्चन होगा कि अप्रेंटिसशिप क्या होती है। तो दोस्तों अप्रेंटिसशिप एक प्रकार का एक्सपीरियंस होता है। दोस्तों आपको पता है कि कई केंद्र सरकार की जो भर्तियाँ आती है उन्हें एक्सपीरियंस मांगा जाता है। तो दोस्तों वो यही है, जो अप्रेंटिसशिप किया हुआ होता है वो उसको एक साल का एक्सपीरियंस की डिग्री मिल जाती है दोस्तों गवर्नमेंट के थ्रू। अभी यहाँ पर निकली हुई छः पद निकले हुए हैं अप्रेंटिसशिप के लिए। इसमें दोस्तों आपको सरकार के द्वारा दोस्तों एक साल की ट्रेनिंग कराई जाती है Stenographer की। तो दोस्तों उसमें अगर एक साल करे बाद दोस्तों आपको एक सर्टिफिकेट मिल जाता है अप्रेंटिसशिप का। तो दोस्तों जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में कई भर्तियाँ आती है तो दोस्तों उनमें आप एलिजिबल हो जाते हो, क्योंकि आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस की डिग्री होती है। तो दोस्तों सिर्फ उन भर्तियों में वही भर पाते हैं जिनके पास एक्सपीरियंस हो। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो अप्रेंटिसशिप का ये मतलब होता है। तो दोस्तों कि उसके ऊपर ये छः पद की भर्तियाँ निकली हुई है। इसमें आपका एग्ज़ाम नहीं होगा, सिर्फ आपका मतलब डॉक्यूमेंट्स भेजने, उसी के बेस पर आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। और जब आप अप्रेंटिसशिप करोगे एक साल के लिए तब आपको कुछ वेतन भी दिया जाएगा। तो दोस्तों मैं बात करता हूँ इसके आगे की चीज़ों की। इसमें दोस्तों साफ बोला है कि जिन्होंने विद्यार्थियों ने आईटीआई किया हुआ है वही इसको अप्रेंटिसशिप के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों इंग्लिश स्टेनोग्राफी से अगर आपने आईटीआई किया है तो ये आपके लिए गोल्डन चांस है। आगे बात करूँ रिजर्वेशन की इसमें, तो दोस्तों एससी कास्ट को दस परसेंट, एस टी को नौ, ओबीसी को सत्ताईस, पी डब्ल्यू टी को चार परसेंट, ई डब्ल्यू एस को दस परसेंट यहाँ पर रिजर्वेशन दे होगा। ई डब्ल्यू एस के लिए दोस्तों सामान्य से बात है कि ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट बना होना चाहिए केंद्र सरकार वाला। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और उन्होंने बताया कि जो आप मतलब किन के द्वारा प्रमाणित होना चाहिए ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट। तो दोस्तों आपको कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शन बताया, अप्लाई के लिए बताया गया कि आपको सिंपल सी प्रोसीजर है, वेबसाइट पर जाना है, रजिस्ट्रेशन का करना है, अप्लाई के लिए आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। और दोस्तों मतलब एक बारी मौका दिया जाएगा आपको डॉक्यूमेंट्स का, तो दोस्तों सही तरीके से आप फिल कीजिएगा इन चीज़ों को। डेट्स के बारे में बताएं, 22 जुलाई इसके आवेदन स्टार्ट है अप्रेंटिसशिप के लिए और Last Date दोस्तों 10 अगस्त रहेगी। और दोस्तों डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का जो डेट रहेगी आपको 16 अगस्त से 31 अगस्त 2022 तक रहेगी। टेंटेटिव दोस्तों आपकी जो शॉर्ट लिस्टेड जो जिनका सिलेक्शन होगा अप्रेंटिसशिप के लिए वो सेकेंड वीक ऑफ सितंबर तक आपको जारी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसमें एग्ज़ाम नहीं होगी, सिर्फ आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। जी हाँ दोस्तों, उसी के बेस पर आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा।
अप्रेंटिसशिप के लिए। इंपॉर्टेंट डेट्स इंस्ट्रक्शंस की बात करूँ तो दोस्तों वही सिंपल सा है कि ध्यान से आप एग्जामिनेशन फॉर्म को भरें और कुछ बेसिक सी बात है कि आपके पास सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट होना चाहिए और टेंथ आप ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए इसके लिए, और आपके पास valid email ID, mobile number आदि होने चाहिए। और दोस्तों ये चीज़ को बेसिक बात बताई गई। और छठा नंबर के पॉइंट में दोस्तों ये बताया गया है यदि आपने पहले से अप्रेंटिसशिप की हुई है under of the excellence COE के थ्रू तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं होंगे। कई विद्यार्थी होते हैं जो सीओई के थ्रू मतलब अप्रेंटिसशिप कर रखे होते हैं तो वो इसके लिए एप्लीकेबल नहीं होंगे। तो ये उन विद्यार्थियों के लिए इम्पोर्टेंट है। सात और आठवें नंबर के पॉइंट बताएगी जब आप शॉर्ट लिस्टेड हो जाओगे दोस्तों तो मतलब आपको ट्रेनिंग के लिए ज्वाइन करना होगा एक साल के लिए। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और दोस्तों मैं बता दूं जब आप ज्वाइन करोगे तो कुछ वेतन आपको मतलब सरकार के द्वारा दिया जाएगा एक साल तक अप्रेंटिसशिप के लिए। तो दोस्तों इसमें आपको सिखाया जाता है कि जब आप गवर्नमेंट सर्विस लग जाओगे तब आपको किस प्रकार का काम करना होता है। ये दोस्तों एक साल की उसकी ट्रेनिंग यहाँ पर होती है। तो दोस्तों बहुत अच्छी गोल्डन चांस है और इंटरेस्टेड पीपल इसके लिए ज़रूर आवेदन करें। और आपका इसमें दोस्तों मेडिकल भी होगा इस, इसके अकॉर्डिंग दोस्तों साफ बताइए कि जो शॉर्ट लिस्टेड होंगे तो उनका एक मेडिकल भी होगा। दोस्तों एक कॉमन सी चीज़ होती है, ज़्यादा डिफिकल्ट कुछ भी नहीं होता इसमें मेडिकल में। और ये दोस्तों रजिस्ट्रेशन जब आप करोगे तो इस प्रकार का कुछ इंटरफेस आपके सामने होगा, तो ये फिल करनी है। तो दोस्तों ये एक प्रकार की भर्ती नहीं है, बहुत से स्टूडेंट्स मतलब इस चक्कर में होंगे कि ये भर्ती नहीं है, सिर्फ अप्रेंटिसशिप के लिए है। अप्रेंटिसशिप का मतलब दोस्तों एक्सपीरियंस होता है। तो दोस्तों जो भी बच्चे इंग्लिश Stenographer से आईटीआई कर रहे हैं उनके लिए गोल्डन चांस है, क्योंकि दोस्तों फ्यूचर में कई वैकेंसीज आती है सेंट्रल गवर्नमेंट की जिनमें एक्सपीरियंस मांगा जाता है, उनके लिए दोस्तों आप एप्लीकेबल होंगे। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस टेंशन न्यू वैकेंसी की जानकारी मैं चैनल पर लाते रहता हूँ। जय हिंद दोस्तों, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।